आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे साथियों। आज वन बला की बात करेंगे। वन में पाया जाने वाली ये बला है और Urena_lobata मालवेसी कुल का प्लांट है। मित्रों, सुंदर पिंक कलर के इसके फूल देख पा रहे होंगे आप। मित्रों, प्रकृति ने हमें विभिन्न प्रकार के जो वरदान दिए हैं औषधि स्वरूप, इनको हमें अपने अच्छे स्वास्थ्य के लिए उपयोग में लाना चाहिए और इन्हें हमें संजो कर रखना चाहिए, कंजर्व करते रहना चाहिए। साथियों, इसकी आप जो शाखा देख रहे हैं, इसका आप अगर उपयोग करते हैं, सभी प्रकार के दांतों की समस्याओं को ठीक करता है, Gum Bleeding को ठीक करता है, पायरिया की अगर समस्या हो उसको ठीक करता है, दांतों में कीड़ा लग गया हो उसको भी ठीक करने का कार्य करता है। मित्रों, कई बार दांतों में झंझनाहट लगती है, ठंडा या गर्म लगता है, उसको भी ठीक करने के लिए आप इसके दांतों कर लीजिए। सभी प्रकार से ओरल हाइजीन को बढ़ाने का कार्य करता है, दांतों की सभी प्रकार की समस्याओं को ठीक करता है। मित्रों, कई बार हम लोग इतनी दांतों में मजबूती नहीं होती है कि ये दांतुन भी अगर कर पाएँ, और अगर आप दांतुन भी करने की स्थिति में नहीं हैं तो आप इसके पत्र और इसके फूल को ही चबा लीजिए, उससे भी आपको Gum Bleeding में विशेष राहत मिलती है, वो ठीक होना स्टार्ट हो जाता है। इसके फूल का आप इन्फ्यूज़न बनाकर सेवन करते हैं तो लंग्स की वीकनेस को दूर करने का कार्य करता है। लंग्स में अगर पुराना कफ जमा हुआ रहता है तो सांस लेने में दिक्कत आती है, कंजेशन फील होता है, भारी भारी जैसा लगता है और ब्लड ऑक्सीजन का लेवल भी कम रहता है। तो कोरोना के कारण अभी भी काफ़ी व्यक्तियों में लंग्स में कंजेशन बना हुआ है, सांस लेने में उन्हें दिक्कत आती है और लंग्स के जो कॉम्प्लिकेशंस हैं इसके इन्फ्यूज़न बनाकर सेवन करने से भी ठीक हो जाते हैं। मित्रों, क्या कर सकते हैं आप? आप 100 मिलीलीटर पानी को अच्छे से गर्म कर लीजिए, 10 ग्राम सुंदर इसके फूल उसमें डाल दीजिए और अगर आपके पास फूल नहीं मिल पा रहे हैं तो ऐसे छोटे-छोटे कोमल पत्र भी आप डाल सकते हैं। ठंडा होने के बाद छान कर दिन में 2 से 3 बार में उसको पी लीजिए। आप देखेंगे कि सभी प्रकार की लंग्स की समस्याएँ ठीक हो जाती हैं, कफ लंग्स से बाहर निकल जाता है। 15 दिन के अंदर आपके लंग्स बहुत अच्छा फील करते हुए कंजेशन की समस्या ठीक हो जाती है। मित्रों, पित्त की समस्याओं को ठीक करने वाला ये प्लांट होता है। इसके पूरे प्लांट को आप सुखाकर काढ़ा बनाकर सेवन कर सकते हैं। इसको सुखा लीजिए, इसका चूर्ण बना लीजिए और 5-5 ग्राम दिन में 2 बार इसका काढ़ा बनाकर आप सेवन करते हैं तो लीवर की प्रॉब्लम्स जितनी भी हैं और प्रॉब्लम से होने वाले स्किन के ऊपर वाइट पैचेस वो भी ठीक हो जाते हैं। रेडनेस या inflammation की समस्या है वो भी ठीक हो जाती है। पित्त उछलना एक समस्या होती है वो भी उस काढ़े के सेवन से ठीक हो जाती है। मित्रों, काढ़े को हमेशा धीमी धीमी आंच पे बनाना चाहिए और उसमें शहद, शक्कर, खांड, गुड़ ये सब आप मिला सकते हैं, सेवन कर सकते हैं। जो टेबल शुगर होती है जिसको हम चीनी कहते हैं वो नहीं मिलाना चाहिए। आपको नेचुरल शहद मिल जाए उत्तम होता है। अगर शहद ना मिले तो आप इसमें गुड़ मिला सकते हैं, खांड मिला सकते हैं या शक्कर मिला सकते हैं। गुड़ वाली शक्कर की हम बात कर रहे हैं, वो आप मिलाकर सेवन कर सकते हैं। सभी प्रकार की समस्याएँ लंग्स से जुड़ी हुई ठीक हो जाती हैं। मित्रों, जो इसकी जड़ होती है वो लेक्सेटिव का कार्य करती है। लेक्सेटिव कॉन्स्टिपेशन को ठीक करने का कार्य करते हैं। जड़ को आप निकाल लीजिए। जड़ का आप सेवन करते हैं तो जड़ के सेवन करने से कई प्रकार के यूरिनोजेनाइटल डिसऑर्डर्स ठीक हो जाते हैं। मित्रों, शरीर के अंदर कई बार तनाव रहने के कारण या आप चिड़चिड़ाहट आपके व्यवहार में अगर है तो ऐसी अगर समस्याएँ बनी रहती हैं तो हार्ट की समस्याएँ और ख़ास तौर से स्टोन की समस्या बढ़ जाती है। और शरीर के अंदर अगर स्टोन चाहे किडनीज़ का हो या गॉल ब्लैडर का स्टोन हो, किसी भी अवस्था में किसी भी कारण से जनित अगर स्टोन होता है तो पूरे प्लांट का डिकॉक्शन बनाकर दिन में दो बार आप सेवन कीजिए। आप इस जड़ी बूटी को अच्छे से आइडेंटिफाई कर लीजिए। रोड साइड आपको देखने को मिलता है, जंगलों में देखने को आपको मिलता है। आप इसको कलेक्ट कर लीजिए, ड्राई करके इसका पाउडर बना लीजिए। आप इसको हर सीज़न में फिर उपयोग में ला सकते हैं। आप इसका काढ़ा बनाइए। किसी भी प्रकार की स्टोन की अगर समस्याएँ हैं उसको धीरे धीरे करके शरीर से बाहर निकाल देता है और आपको पता भी नहीं चलता है। बहुत आसान उपाय है। मित्रों, मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर्स भी अगर हैं तो धीरे धीरे वो भी ठीक हो जाते हैं। सभी प्रकार के मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर्स को ठीक करने का भी ये कार्य करता है। वाइट पैचेस की समस्या हम पहले ही बता चुके हैं, वो भी ठीक हो जाती हैं। हार्ट की समस्याएँ, हार्ट वीकनेस फील कर रहा है या फिर आपका पल्स रेट बढ़ जाता है या फिर आपको घबराहट होने लगती है, आपको अचानक एकदम आपका ब्लड प्रेशर डाउन हो जाता है या बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, दोनों ही प्रकार की समस्याओं को सम करते हुए आपकी हार्ट की समस्या को भी ठीक करने का ये कार्य करता है। मित्रों, नेचुरल Emollient का कार्य भी ये करता है। Emollient होते हैं जो स्किन की मॉइस्चर को मेंटेन करते हुए कई प्रकार की ईचिंग से हमें बचाते हैं। मित्रों, आप इसकी जो कोमल शाखा, ये, ये पत्र और फूल देख रहे हैं, इसको आप ले लीजिए और इसको महीन पेस्ट बना लीजिए, फाइन पेस्ट बना लीजिए। उसके बाद इसमें आप थोड़ा सा तिल का तेल मिलाकर आप त्वचा के ऊपर लगाइए। एक्जिमा की समस्या, सोरियासिस की समस्या, वुंड्स, वुंड्स चाहे कटने के कारण हुआ हो या फिर बर्न होने के कारण, जलने के कारण हुआ हो, वो सब ठीक हो जाते हैं। त्वचा की मॉइस्चर को बनाए रखते हुए स्किन के प्रोटेक्शन में अहम भूमिका इसकी होती है। त्वचा के ऊपर फंगल, बैक्टीरियल, माइक्रोबियल, वायरल किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो, उसको ये ठीक करने का कार्य करता है। प्रकृति ने हमें बहुत अनुदान दिए हैं, हम इस प्रकृति के अनुदान को व्यर्थ ना जाने दें। औषधियों को संरक्षित अवश्य करें। गमले में आप इसको लगा सकते हैं, कटिंग के माध्यम से, बीज के माध्यम से आप इसको एक बार लगा दीजिए, फिर बाद में अपने आप ये स्प्रेड होता रहता है। आप देखेंगे कि इसमें से छोटे-छोटे बीज निकल जाते हैं और वो आप एक बार इसको अगर लगा देंगे तो वो फिर स्प्रेड होते जाते हैं। जानकारी को ज़रूर साझा कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के लाभ के लिए, अपने स्वास्थ्य के संवर्धन के लिए health अपडेट से आप जुड़े रहिए। बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि नित्य आने वाली सुबह साढ़े छः बजे जो जानकारी होती हैं, health अपडेट्स जो होते हैं, वो आपको मिलते रहें। इसकी पूर्व में आपको सूचना मिल जाए। आप सभी का धन्यवाद। नाम नमस्कार।